देश की राजधानी Delhi को हिंदुस्तान का दिल भी कहा जाता है, लेकिन इस दिल में भी कुछ ऐसे राज दफन हैं जिन्हें सुलझा पाना बहुत कठिन या कहें नामुमकिन है। Delhi न सिर्फ राजनीतिक घटनाक्रमों या स्वतंत्रता आंदोलनों की साक्षी रही है, बल्कि एक ऐसी अंधेरी दुनिया से भी इसका साक्षात्कार होता रहा है जो बेहद खौफनाक है। आज हम आपको Delhi जैसे महानगर की उन काली गलियों से रूबरू करवाएंगे जहां जाने से लोग सहमते और कतराते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है वहां आत्माओं का वास है। एक Delhi cantt, Delhi का खूबसूरत और शांत इलाका जहां सेना के कई मुख्यालय हैं। वह भले ही बाहरी शत्रुओं से पूरी तरह सुरक्षित हो, लेकिन अंदरूनी बुरी ताकतों से वह आज भी उसी तरह घिरा हुआ है जैसे कभी हुआ करता था। वहाँ एक ऐसी बुरी आत्मा घूमती है जो हर आने जाने वाले को परेशान करती है। स्थानीय लोगों का कहना है कि एक ऐसी लड़की की आत्मा सफ़ेद लिबास में इस जगह के आसपास घूमती है जो हर आने जाने वाले से लिफ्ट मांगती है, लेकिन जैसे ही उसे लिफ्ट दी जाती है वह अपने आप गायब हो जाती है। दो khuni darbaja, जैसा कि इस जगह का नाम ही यह साफ बता रहा है कि यह जगह बेहद डरावनी है। बहादुर शाह जफर के तीन शहजादे मिर्जा मुगल, क्रिज सुल्तान के अलावा उसके पोते अबू बकर को ब्रिटिश जनरल विलियम हडसन ने गोली से छलनी कर दिया था। इसीलिए यहाँ आने वाले हर विदेशी को इन तीन मुगल शाहजादों की आत्माएं बहुत परेशान करती हैं। वह हर विदेशी से अपनी मौत का बदला लेना चाहती हैं। तीन jamali kamali मस्जिद, दो महान सूफी संतों jamali kamali को इस मस्जिद में दफनाया गया था। यहाँ रात के समय आने वाले लोगों ने महसूस किया है कि उनके आसपास कोई शक्ति मौजूद है जो उन्हें थप्पड़ मारकर चली जाती है और उसके जाने के बाद हवा उन्हें चारों ओर से घेर लेती है। चार sanjayvan बरगद के पेड़ों से घिरा ये जंगल भी बुरी आत्माओं के प्रकोप से बच नहीं पाया है। बेहद घना होने की वजह से यहाँ कई बार अजीबोगरीब आवाज़ों को तो सुना ही गया है, लेकिन यहाँ आने वाले शिकारियों ने किसी सफ़ेद कपड़े पहने महिला को पेड़ के आसपास घूमते देखा है। पाँच Lothian cemetery, ईसाई धर्म के लोगों के शव को इस कब्रिस्तान में दफनाया जाता है। कब्रिस्तान होने की वजह से यहाँ आत्माओं से जुड़ी कई कहानियाँ भी प्रचलित हैं। कुछ लोगों ने यहाँ सिर कटी आत्मा को कब्र के पास बैठे देखा है और जानकारों का कहना है कि यह एक सैनिक का भूत है जिसे उसकी प्रेमिका ने ठुकरा दिया था। प्रेम में ठुकराए जाने के बाद उसने अपनी गर्दन काट ली थी। उसकी आत्मा हर अमावस्या की रात यहाँ टहलती।